नमस्कार मैं कुमकुम चतुरवेदी और आप देख रहे हैं न्यूज लाइफ ड्रॉन से औल वेदर रोड की समिक्षा करेंगे प्रधानमंत्री मोधी केदारनात पुर्ण निर्मार की तरह प्रधानमंत्री नडेण मोधी 23 वही कोड्रॉन से चारधाम औल वेदर रोड की समिक्षा करेंगे इससे पूर उत्राकन के मुख्यमंत्री तिवेइन सिंग रावत ने सचवाले में औल वेदर रोड और टनकपूर पितोरागर राष्ट्री राजमार के निर्मार कारे की समिक्षा की मुख्यमंत्री ने कामकाच की प्रगति और समस्याओं की जानकारी ली कई राजियों में सागर तूफान का खत्रा डिल्ली एंसियार समेत उत्तर भारत के कई राजियों में आधी तूफान से फिलहाल निजात मिलती नहीं दिखाई दे रही है मौसम विग्यान विभाग की ओर से चक्रवाती तूफान सागर को लेकर हाई अलर्ट जारी किया गया है ये तूफान अधन की खाड़ी से शुरू हुआ है इस तूफान के आधा दरजन राजियों में सक्रिय रहने की संभावना की जा रही है यह भी कहा जा रहा है कि इस से दिल्ली NCR सीधे प्रभावित नहीं होगा 119 साल की उम्र में भी खुद खाना बनाती है कोकू डेली मेल की एक रिपोर्ट के मताबिक रूस के चेचनिया में रहने वाली कोकू इस्तामबुलोवा खुद को दुनिया की सबसे उम्रदलाज महला कह रही है और वह एक जून को अपना 129 जनम दिन मनाएंगी वह शाकाहारी हैं और खाना कम दूद जादा पीती हैं उनके पासपोर्ट में जनम की तारीक एक जून 1889 लिखी है इस उम्र में वह खुद खाना बनाती हैं उनके सभी बच्चों की मौत हो चुकी है अपनी जिंदगी से वह पूरी तरह ठक चुकी है उन्हें लगता है कि भगवान उन्हें सजा दे रहा है हाफिस सईद की गिरफतारी ना होने पर अमेरिका ने जताई चिंता अमेरिका ने मुंबई हमले के मास्टर माइंड हाफिस सईद की गिरफतारी नहीं होने पर चिंता जताई है अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा है कि हमारी सरकार ने जमात ओदावा के सरगना पर इनाम रखा है और वह पाकिस्तान में खुले आम घूम रहा है विदेश विभाग की प्रवक्ता हैधर नुवर्ट ने यह बात मुंबई हमले पर पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतरी नवास शरीफ के बयान पर पूछे गए सवाल पर कही पिछले दिनों नवास शरीफ ने कबूला था कि मुंबई हमले में पाकिस्तानी आतंकियों का हाथ था आम के उत्पादन में दुनिया का सर्ताज है भारत भारत प्रतिवर्ष 1.87 करोड़ टन उत्पादन के साथ दुनिया में सबसे जादा आम उत्पादन करता है और यह दुनिया के कुल उत्पादन का 41 वीस्दी है भारत 50 देशों को आम एक्सपोर्ट करता है चीन 47 लाक टन मुटपादन के साथ दूसरे स्थान पर है सालाना 34 लाक टन मुटपादन के साथ थाइलेंड तीसरे पायदान पर है मध्य अमेरिकी देश मेक्सिको में हर साल लगबग 22 लाक टन आम पैदा होता है अच्छा दिखने के लिए एक महिला ने आँख के अंदर जड़वाली जुवैलरी न्यू यॉर्क के पार्क एवेन्यू लेजर सर्जरी क्लिनिक में डॉक्टर एमिल शिन ने महज 5 मिनिट में ऑपरेशन करके एक महिला की आँख के अंदर उसकी पसंदीदा प्लेटिनम जुवैलरी जड़ दी दिल के शेप की है जुवैलरी 3 बाई 4 मिलिमीटर की थी डॉक्टर एमिल ने पहले इंजेक्शन के जर्ये आँख के एक हिस्से को सुन कर दिया फिर उसके अंदर छोटा सा जेवर रख दिया डॉक्टर ने बताया कि इस ऑपरेशन में पेशेंट को जरा भी दर्द नहीं हुआ ये है दुनिया की सबसे महंगी हारले डेविटसन इसकी कीमत में आएंगी 1220 होड़ा अमेस कारे सबसे जादा कस्टमाइट बाइक के शोकीनों के लिए हाले डेविस्टन पहली पसंद है अब हाले डेविस्टन ने दुनिया की सबसे महंगी बाइक पेश की है जिसकी कीमत 12.2 करोर रुपे है इतनी कीमत में 1220 होड़ा अमेस कारे खरीदी जा सकती है यह बाइक हीरों से जड़ी हुई है और इसे ब्लू एडिशन में बनाने के लिए वाच और जोलरी कंपनी बुकेरर के साथ साजयदारी की है इस बाइक के खरीदार को कस्टम कॉल एप बुकेरर रिस्ट वाच भी दी जाएगी जिसके डाइल पर मोटरसाइकल वारे डिजाइन एलिमेंट्स होंगे बाइक में हीरे जड़े हर पार्ट सिल्वर प्लेटेड कुछ को दिया गोल्ड ट्रीक्मेंट हीरे जड़ी Harley Davidson Blue Edition बाइक के हर बॉडी पार्ट की वेल्डिंग, बीटिंग, शेप देना और पॉलिश करने जैसे सारे काम हाथों से किये गए है बाइक का लिवर, रिजर्वायर कैप, हेडलाइट कवर और फुट कंट्रोल आधी को गोल्ड ट्रीक्मेंट दिया गया है बाइक के हर पार्ट सिल्वर प्लेटेड है, टॉप फ्यूल टैंक पर दो कटाउट्स है, जिसमें लेफ्ट वाले पर 5.40 कैरेट के हीरे वाला सॉलिटेर रिंग दिया गया है दूसरी तरफ कस्टम मेड वाच का इस्तिमाल किया गया है स्वारा भासकर अब फिल्मों में नहीं करेंगी स्मोकिंग सीन फिल्म वीरे दी वेडिंग में चेन स्मोकर का किरदार निभा रही एक्ट्रिस स्वरा भासकर ने कहा है कि इसके बाद वे ओन स्क्रीन स्मोकिंग नहीं करेंगी स्वरा इससे पहले फिल्म अनार कली ओफ आरा में बीडी पीती नजर आई थी स्वरा ने कहा कि फिल्म के निर्देशक शशांग होश चाहते थे कि मेरी स्मोकिंग बिल्कुल वास्तविक लगे स्वरा को फिल्म के एक सीन में सिगार भी पीना पड़ा जिसे याद करते हुए उन्होंने कहा कि यह वाकई सबसे घटिया चीज थी कल फिर हादिर होंगे नई खबरों के साथ तब तक देखते रहिए और सब्सक्राइब करिए न्यूज लाइफ